अस्सलामु अलेकुम आज की रेसीपी है फिश करी जिसके लिए मैंने लिए एक लाट साइज की पॉंप्रेट फिश इस अच्छी तरी केसे धोगे साफ कर लेंगे और इसके मसाले के लिए चाहिए पांच टॉमेटों, एक मेडियम साइज ओनियान, थोड़े सी कॉरियंडर, एक हैंडफूल कोकोनट, साथ से आठ लसन, दस बारा हरी मिर्चे और थोड़े से कड़ी पते और एक टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर, एक टीस्पून जीरा, सॉल्ट टेस्ट, एक टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, और तड़के के लिए चाहिए दो चॉप्ड गार्लिक, एक टीस्पून जीरा, और दस से बारा कड़ी पते सबसे पहले इन सारे मसालों का पेस्ट बना लेंगे और इस पेस्ट बनाने के टाइम पे ब्लैक पेपर और जीरा भी आट करके इसका भी पेस्ट बना देंगे और अब देखते इसे बनाने का तरीका अब एक पैन लेंगे और उसमें हाफ का पॉल डालेंगे और जब तेल अच्छी तरीके से गरम हो जाएगा तब उसमें तड़का एट करेंगी अब तेल गरम हो गया है तो मैं इसमें तड़का एट कर दूँगी तड़का सॉटे होने के बाद मैं इसमें ग्राइंड की हुए मसाले डालेंगी और इसमें थोड़ा सानी भी एट करेंगी मसालों को और आप मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर, हल्डी पाउडर और नमक भी एट कर दूँगी सब मसाले एट करने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे और इसे ढख कर रख देंगे पुखने के लिए थोड़ी देर के लिए और इसे थोड़ी देर के बाद चेक करेंगे अब चार से पांच मिनिट हो गया है इसे ढख कर तभी मैं इसे चेक कर लूँगी इसका पानी सुख गया है तो मैं इसे और दो या तीन मिनिट के लिए और भूनूंगी काब करma है अनकी और जब यह अच्छी तारीकिसे बून जाएगा तब मैं इसमें एक माइल देड्गिलास कि पानी आड्ट करूँगी अब ये दो तीन मिनिट हो चुके इसे बून कर और इसका तेल भी उपर आ गए तो अब मैं इसमें एक से देड़ गिला स्पानी आट करूंगी अब अगर और पतली ग्रेवी चाहते हो तो इसमें दो गिला स्पानी आट कर देना जब इसमें पानी में बॉयल आ जाएगा तब मैं इसमें फिश एट कर दूँगी आव इसमें अची तरीके से बॉयल आ गये तो अब मैं इसमें फिश एट कर दूप और इसे 5 मिनिट के लिए डग कर रख दूँगी पकने के लिए अब पांच मुनिट हो गया है तो अब मैं इसे चेक करूँगी और यह अच्छे तरीके से रेडी हो गया है तो अब मैं इसे डिश आउट कर लूँगी अब मेरी रेडी हो चुकिए अगर आपको मेरी रेडी पस्ता आई है तो प्लीज मेरी रेडी को ट्राइ केजिए लाइक केजिए शेर केजिए और एक बार सब्सक्राइब केजिए थैंक यू